हेलो मेरे फूडीज़, Cookified with Rani में आप सभी का स्वागत है। तो आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी बहुत ही टेस्टी और Healthy Recipe जो है Seekh kabab की रेसिपी। अरे रुकिए रुकिए, आपको क्या लग रहा है कि ये नॉनवेज है? नहीं, ये Seekh kabab वेज में है और ये हम बनाएंगे soyaben से। जी हाँ, आज ये Seekh kabab हम बनाएंगे soyaben से। तो मैंने यहाँ पे ले लिए हैं soyaben, जो बड़े वाले soyaben होते हैं ना, बस आपको वही लेने हैं। अब हमें इसे भिगोना है। अब आप इसे तीन तरीके से भिगो सकते हैं। मतलब soyaben को अब हमें फूलने के लिए रखना है। तो पहला तो आप इसके अंदर नॉर्मल पानी डाल के आधा या फिर एक घंटे के लिए रख दीजिए, तो भी ये बहुत जल्दी फूल जाते हैं। एक घंटा तो मैं बहुत ज़्यादा बता रही हूँ, आप इसे आधे घंटे के लिए भी रखोगे ना तो भी ये बहुत अच्छे से फूल जाएंगे। अब डालेंगे इसके अंदर आधे छोटी चम्मच नमक। और अगर आपको soyaben जल्दी ही भिगोने हैं, जल्दी ही फुलाने हैं, तो आप इसको गैस पर रख दीजिए और जैसे ही soyaben फूल जाए तो गैस को बंद कर दीजिए। या फिर तीसरा जो, या फिर आप इसके अंदर गर्म या फिर गुनगुना पानी डाल दीजिए और दस मिनट के लिए रख दीजिए। तो नमक तो मैंने soyaben और पानी में अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब आधे घंटे के लिए मैं इसे ऐसे ही रख दूंगी ताकि ये अच्छे से फूल जाए। अब Kabab के अंदर मैं डालूंगी प्याज। तो मैंने यहाँ पे दो प्याज लिए हैं, अब इन्हें छील लेंगे। अगर आप Kabab के अंदर प्याज डालना चाहते हैं तो आप प्याज डाल सकते हैं, नहीं तो आप प्याज को स्किप भी कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे दोनों प्याज छील लिए हैं और इन्हें अच्छे से धो भी लिया है। अब प्याज को मैं करूँगी बहुत ही बारीक। तो मैंने यहाँ पे चॉपर ले लिया है। अब प्याज को काट दूंगी मैं इस तरह से और चॉपर के अंदर डाल दूंगी। अगर आपको इसके अंदर लहसुन या फिर हरी मिर्च का इस्तेमाल करना है तो आप वो भी कर सकते हैं। तो प्याज के मैंने छोटे टुकड़े कर दिए हैं। अब इसका ढक्कन बंद कर देंगे और इस तरह से इसे खींचना शुरू कर देंगे। अब आपको ये कितना छोटे में चाहिए प्याज, उस हिसाब से आप कर सकते हैं। तो मैंने इसे बिल्कुल बारीक कर लिया है। तो प्याज को भी अच्छे से निचोड़ लेंगे और प्याज का सारा पानी निकाल देंगे। तो soyaben भी अच्छे से भीग के फूल चुके हैं और जितने छोटे डाले थे ना उससे ही बड़े हो चुके हैं। मैं इसमें से आपको एक soyaben उठाकर भी दिखाती हूँ। देखिए जैसे केक होते हैं ना फ्लफी फ्लफी, वैसे ही soyaben भी हो चुका है। अब soyaben में से हमें पानी निकाल देना है, बिल्कुल भी पानी नहीं होना चाहिए soyaben के अंदर। और ये गिर गया वापस से, इसको हम फिर से निचोड़ेंगे। तो इसी तरह से हमें सारे soyaben में से पानी निकाल देना है, अच्छे से निचोड़ लेना है। और इस Seekh kabab को बनाने के लिए ना आपको ज़्यादा मेहनत की भी ज़रूरत नहीं है, ज़्यादा सामान की भी ज़रूरत नहीं है। बहुत ही आसानी से आप ये Seekh kabab घर पे ही बना सकते हैं, मतलब बाहर से भी अच्छा बना सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे सारे soyaben निचोड़ लिए हैं, ये है उसका पानी। अब इसका क्या करना, फेंक देना है। तो ये देखिए soyaben में बिल्कुल भी पानी नहीं है और मैं आपको तोड़ के भी दिखाती हूँ, ये अच्छे से हो चुका है। जो लोग ज़्यादा प्रोटीन चाहते हैं ना, वो soyaben में आपको मिलेगा ही मिलेगा। और इसी के साथ मैंने प्याज को भी निचोड़ लिया है, इसका पानी निकाल दिया है, इसके अंदर भी बिल्कुल भी पानी नहीं है। तो हमारी सारी तैयारियां हो चुकी हैं। अब हमें क्या करना है, soyaben को पीसना है। तो मैंने यहाँ पे मिक्सर का जार ले लिया है। अब डालेंगे इसके अंदर soyaben, और soyaben में आपको पानी वगैरह कुछ भी नहीं डालना है, हमें ऐसे ही पीसना है। आप चाहो तो इसमें हरी मिर्च डाल सकते हो, लहसुन डाल सकते हो। अब जार का ढक्कन बंद कर देंगे और इसे पीस लेंगे। और ये देखिए कितना बारीक हमने इसको पीस लिया है। बस आपको भी soyaben को इसी तरह से पीसना है।
बस आपको इस बात का ध्यान देना है कि soyaben के अंदर बिल्कुल भी पानी नहीं होना चाहिए। अब इसे निकाल लूँगी मैं एक बर्तन में। तो मैंने यहाँ पे परात ले ली है क्योंकि हमें बाद में भी मसाले मिक्स करने हैं तो इस परात में अच्छे से हो जाएगा। तो बाकी के सारे soyaben भी हम इसी तरह से पीस लेंगे, मिक्सर जार के अंदर डालेंगे soyaben, ढक्कन बंद करेंगे और पीस लेंगे। तो सारे soyaben मैंने यहाँ पे पीस लिए हैं। आप soyaben को कम ज़्यादा कर सकते हैं। और ये देखिए soyaben एकदम बारीक है और इसके अंदर बिल्कुल भी पानी नहीं है। अब बारी है इसके अंदर कुछ मसाले डालने की। तो आधी चम्मच मैंने डाला है नमक, आधी चम्मच डालेंगे हल्दी पाउडर, आधी चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा डालेंगे जीरा पाउडर, आधी चम्मच डालेंगे लाल मिर्च। और ये लाल मिर्च मैंने ली है कश्मीरी लाल मिर्च, इससे टेस्ट भी अच्छा आएगा, कलर भी अच्छा आएगा। और बाकी की मिर्च तो आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। एक चम्मच मैं इसके अंदर डाल रही हूँ चाट मसाला। चाट मसाले से ना और भी अच्छा टेस्ट आएगा। अब डालेंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया, बारीक कटा हुआ प्याज जिसका पानी हमने निकाल दिया है। और एक चीज़ हमें इसके अंदर और ऐड करनी है, तो मैंने यहाँ पे आधी कटोरी लिया है ब्रेड क्रम्स। अगर आपके पास पिसे हुए ब्रेड क्रम्स नहीं है, मतलब जो ब्रेड का चूरा होता है वो नहीं है, तो आप इसे साबुत जो ब्रेड होते हैं उसे हाथों से तोड़ के छोटे छोटे टुकड़े करके भी इसके अंदर डाल सकते हो। अब इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। मैं जो भी ब्रेड से रिलेटेड कोई भी वीडियो बनाती हूँ और उसमें मैं जब कटिंग करती हूँ ब्रेड के साइड की, तो मैंने आपको कई बार कहा है कि इसे फेंकने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये बहुत सी चीज़ों में काम आता है। तो ये सारी चीज़ें तो अच्छे से मिक्स हो चुकी हैं और बनाने से पहले आप इस तरह से ना लड्डू बना के देख लीजिए। और ये देखिए कितने अच्छे से ये बन रहा है। मतलब Kabab के लिए जो हमने मिश्रण तैयार किया है ये बनकर तैयार हो चुका है। अब आपको क्या करना है, मैंने यहाँ पर ली है पेंसिल, आपको इसे भी पेंसिल ले सकते हैं, मतलब आप कोई भी गोल चीज़ ले सकते हैं या फिर इसकी जगह जो ऐसे स्टिक होती हैं जैसे पनीर टिक्का बनाते हैं, चाप टिक्का बनाते हैं या फिर कोई सा भी टिक्का बनाते हैं उसमें लगाते हैं ना, बस आपको ये ले लेना है। बेसिकली सारी चीज़ें कुल मिला के ये होती हैं कि आपको कोई गोल सी चीज़ लेनी है। अब इस Kabab के मिश्रण को हमें इस तरह से हाथों में लेके लंबे में कर लेना है। अब पेंसिल को हम Kabab के मिश्रण में इस तरह से डालेंगे और इसे टाइट पकड़ लेंगे मिश्रण को ताकि ये उधर उधर से टूटे नहीं, और हल्के हाथों से इसे इस तरह से दबाते रहेंगे ताकि ये नीचे से भी बड़ा हो जाए और Kabab का जो मिश्रण है वो ऊपर से भी बड़ा हो जाए। बस आपको इस तरह से इसे लंबे में बना लेना है और हल्के हाथों से हमें इस तरह से पेंसिल को निकाल देना है। बस इसी तरह से हमें दूसरा भी बनाना है और हल्के हाथों से Kabab के मिश्रण को निकाल लेना है। और ये देखिए कितने अच्छे से बनके तैयार हो चुका है। तो इसे मैं रख दूंगी प्लेट में। इसी तरह से हम बाकी के सारे बना लेंगे। तो ये तो मैंने आपको बता दिया कि पेंसिल से कैसे बनाना है। अगर आपके पास ये वाली स्टिक है ना तो आपको बिल्कुल वैसे ही बनाना है जैसे आपने पेंसिल से बनाया है। आप ये Kabab अपने हिसाब से छोटे भी बना सकते हैं, बड़े भी बना सकते हैं, जैसा आपका मन करे वैसा बना सकते हैं। तो मैंने इस पर थोड़ा सा बड़ा बना दिया है और ये देखिए ये भी कितनी आसानी से निकल चुका है। और इसे बनाने के लिए ना ही तो आपको हाथों में तेल लगाने की ज़रूरत है और ना ही पानी लगाने की ज़रूरत है। बहुत ही आसानी से ये बनके तैयार हो जाएंगे। जो लोग नॉनवेज से दूर रहते हैं, जिन्हें नॉनवेज खाना पसंद नहीं है, उनके लिए एकदम बेस्ट है।
तो मैंने यहाँ पे कुछ Kabab बना लिए हैं और इसे मैं कढ़ाई के अंदर बिल्कुल भी फ्राई नहीं करूँगी, इसे मैं करूँगी पैन के ऊपर। तो मैंने यहाँ पे पैन रख लिया है, इसके ऊपर मैं डाल दूँगी मेल्टेड बटर। आप इसे देसी घी में भी कर सकते हैं, रिफाइंड ऑयल में भी कर सकते हैं या फिर बटर में भी कर सकते हैं। बटर को मैंने पैन पे फैला दिया है। अब मैं यहाँ पे सिर्फ चार ही रखूँगी, आप चाहो तो चार से ज़्यादा भी रख सकते हो, चार से कम भी रख सकते हो। और जैसे ही ये हल्के हल्के एक साइड से सिकने शुरू हो जाए तब आप इसे पलट दीजिए और दूसरी साइड से भी कर लीजिए। ये हम हेल्दी बना रहे हैं तो इसे हम ज़्यादा ऑयल में फ्राई नहीं करेंगे, जैसे कढ़ाई में ज़्यादा ऑयल डाल देते हैं और फिर फ्राई करते हैं, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं करेंगे। बहुत ही कम ऑयल में ना आप इसे अच्छे से सेक सकते हो, तभी तो ये हेल्दी होगा। तो ये चारों तरफ से अच्छे से सिक चुके हैं, इसे मैं निकाल लूँगी प्लेट में। इसी तरह से हम बाकी के Kabab को भी सेक लेंगे। और soyaben हेल्दी भी होता है और इसी के साथ इसके अंदर काफ़ी मात्रा में प्रोटीन भी होता है। और soyaben से आप बहुत सारी चीज़ें बना सकते हैं, जैसे soyaben पुलाव बना सकते हैं, soyaben kabab बना सकते हैं, soyaben आलू बना सकते हैं। तो ये Kabab भी अच्छे से सिक चुके हैं, इसे निकाल लेंगे प्लेट में। मैंने प्लेट में भी निकाल लिया है। अब इसे अच्छे से हम सजा देंगे। तो मैंने इसके ऊपर डाल दिया है बारीक कटा हुआ हरा धनिया। अब इसके साइड में मैं लगा दूंगी प्याज, ताकि खाने वाले को लगे कि ये हम बाहर से लेके आए, क्योंकि देखने में तो ये एकदम बाहर जैसे लग रहे हैं। और इसके ऊपर मैंने डाल दिया है थोड़ा सा चाट मसाला। आप डाल देंगे नींबू का रस। और, और अब तो बिल्कुल भी वेट नहीं हो रहा और ये देखने में कितने अच्छे लग रहे हैं ना, तो मैं तो नहीं रुकने वाली हूँ। मैं आपको ये तोड़ के भी दिखा देती हूँ। और ये देखिए तोड़ने में भी ये बहुत ही सॉफ्ट हैं, खाने में भी बहुत अच्छे हैं। तो इस Kabab के ऊपर रखेंगे प्याज और इसे खा जाएंगे। हम्म, सच में बता रही हूँ ये बहुत ही टेस्टी बने। तो देर किस बात की है, इसे अभी ट्राई करो और इसका फीडबैक मेरे साथ ज़रूर शेयर करना। आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना। और ज़्यादा से ज़्यादा आप मेरी इस वीडियो को शेयर करना अपने फैमिली और फ्रेंड के साथ।